हलो दोस्तों कैसे आप सभी और यह वीडियो उनके लिए जिनके पास आइफोन एक्स है अभी और या फिर जिनोंने आइफोन एक्स पहले से कहीं से पर्चिश करा हुआ है खरीद लिया है या फिर खरीदने की सोच रहे है तो अभी हाली में एक न्यूज आई है जिसके तहट एक वियतनामी साइबर सीक्यूर्टी फर्म है बी के एवी बकाओ बोलते हैं जिसे आप बोल सकते हैं बकाओ उन्होंने एपल की फेस आईडी जो लॉक होती है जिस पे एपल को इतना ज्यादा मतलब की घुमान है इतना ज्यादा वह है कि वो अपने फेस आईडी को लेकर की तना ज्यादा बकबक करता है कि बोलता है कि आप फेस अडी जो है जहुत यह बैज सेंग है पता रहे हैं इतना सइंटीफिक इंग इसमे इतने टेक्लोजी लग ईए उसे कोई हैं नहीं कर अशल तो उसे ही हैक कर दिया है और उनके सिक्योर्टी को ठेंगा दिखाया एक वियतनामी साइबर सेक्यूर्टी फ़र्म है बीकेवी उनके रिसर्चर ने सो उन्होंने एक मास्क त्यार किया है और उस मास्क को यानि कि अगर आपका एपल आईफोन एक फोन के पास प्रॉम अपने और यहां पे सेक्यूर्टी नवन में पर जदक की में इतनी जादा डील की थी उतनी जारा चीजे बोली थी यहांने बूखा इंधो कर Battling हमने hollywood के makeup artist के साथ मिलके और इसे एकदम से secure बनाने का पूरा प्यास करा है और बिल्कुल fully secure है तो hackers ने जो भी आप उनको hackers बोल सकते हैं उन्होंने उसको लॉक जो भी face ID lock है उसको bypass यानि की hack कर लिया है उसके hack करने में उन्होंने यूज किया है एक 3D printed frame का एक silicon nose का जो मास्क का नोज है वो silicon का बना हुआ है टूजी images है कुछ और कुछ special processed area है face पे कुछ specially processed उसमें कुछ अलग उन्होंने technology यूज करके और उसको specially processed किया हुआ है उसके बाद यह सब करने के बाद उन्होंने mask त्यार किया और apple iphone रखा और उसके सामने mask लाया और वो hack हो गई यानि की जो lock है वो open हो गई तो उसका वीडियो भी उन्होंने post कर रहा हो सकता है तो मैं description में उस वीडियो का लिंक आपको दे दूंगा आप वहां पे वह वीडियो देख सकते हैं फिलाल के लिए मैं आपको बताने चाहता हूं कि जो mask है वह online e-commerce या फिर online किसी website पर मिल रही है website का नाम मुझे नहीं पता बट website पर कहीं मिल रही है 150 डॉलर में only yes आप 150 डॉलर में उस mask को खुद भी तैयार कर सकते हो अगर आप इतने टेक्निकल हो आप इतना कुछ जानते हो टेक्नोलजी के बारे में तो आप वह कर सकते हो उसमें जो खर्च है वह 150 डॉलर है 3D printer के खर्च को निकालके 3D printer काफी costly भी आता है सो 3D printer के cost को निकालके बाकी खर्च 150 डॉलर का है सोचो आप 150 डॉलर में किसी का iPhone X को hack कर सकते हो ऐसा यह न्यूज का है तो यह पूरी न्यूज है और रही बात security की तो मैं भी हमेशा प्रिफर करता हूं कि आप थम प्रिंट यानि की जो यह fingerprint होता है उसका और face lock इन दोनों क का चीज हो गया है वैसे तो बाकी लेकिन इन यह दोनों जो है वह face ID और थम प्रिंट से काफी ज़्यादा सिक्योर है आपको मैं बताना चाहता हूं क्योंकि इनका कोई आपका उठा लेके ऐसे लगा देगा फोन पे अनलोग हो जाएगा आपके face पे लाके ऐसी कोई mask त्या आने में काफी टाइम लग जाएगा तो इंडिविजुली किसी को है करना इंपॉसिबल है बट यह टेकनिक है इस तरह से इतना पता है कि हाँ हो सकता है तो गाइस आई होप आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपके पास आपल आइफोन एक्स है तो आप बि वीडियो के लिए इतना ही मिलते अगले वीडियो में बाबाई टेक क्यार और सब्सक्राइब करना बिलकुल में बोलना